दोस्तों मिलिए मेरे नए पीसी से, हालांकि रिफर्बिश्ड है लेकिन मेरे लिए तो नया है। और इसके अंदर आपको मिलता है एट्थ जनरेशन का आई फाइव प्रोसेसर, आठ जीबी की रैम, वन टेराबाइट की हार्ड ड्राइव, वाईफाई और ब्लूटूथ इनबिल्ट है और साथ के अंदर windows 10 का प्रोफेशनल लाइसेंस। और इतना सब कुछ वो भी सिर्फ पंद्रह हजार रुपए में। तो दोस्तों अगर अभी आप अपने लिए एक डेस्कटॉप बाय करना चाहते हैं लेकिन आपका बजट अलाउ नहीं करता है कि ट्वेल्थ जनरेशन या थर्टीन जनरेशन के प्रोसेसर के ऊपर चालीस से पचास हजार रुपए आप स्पेंड कर सकें, तो ऐसे में जो Tiny Desktop है दोस्तों ये काफी यूजफुल साबित हो सकते हैं आपके लिए। काफी अच्छा ये डेस्कटॉप है, जो भी एक अच्छे डेस्कटॉप के अंदर खूबियां होनी चाहिए वो सारी खूबियां इसके अंदर मौजूद है। दोस्तों मैंने तो ये मिठाई के डब्बे जैसा डेस्कटॉप ऑफलाइन मार्केट से परचेस किया है, वैसे आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। काफी अच्छे और रिफर्बिश्ड अभी Tiny Desktop और लैपटॉप्स अमेजोन पे भी अवेलेबल है और आप अपना चाहें तो लोकल मार्केट में भी ट्राई कर सकते हैं, आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और हाँ, इन टाइनी डेस्कटॉप्स की एक खास बात और बताता हूँ, इनको ओपन करने के लिए आपको किसी भी तरह के स्क्रू ड्राइवर की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। सिंपल है, आपको इस तरह से इन्हें स्लाइड करना है और ये ओपन हो जाता है। ओके, ये ओपन हो गया। यहाँ पर वन टीबी का इसके अंदर अभी हार्ड ड्राइव इनबिल्ट है। ओके, तो फिलहाल अभी मैं इसे कर देता हूँ डिस्कनेक्ट। ये और ये इसका कूलिंग सिस्टम है, फैन है और इसके नीचे इसका आई फाइव प्रोसेसर है एट्थ जनरेशन का। और इसके अंदर ये जो कार्ड लगा हुआ है दोस्तों ये वाईफाई और ब्लूटूथ का कार्ड है, सिंगल कार्ड है जिससे दोनों काम एक साथ हो जाते हैं। इसे जब मैंने फर्स्ट टाइम ओपन किया था और इसको खोलने के बाद मैं थोड़ा डर गया था क्योंकि इसके अंदर nvme का पोर्ट नहीं था। एट्थ जनरेशन के अंदर जनरली nvme का पोर्ट आता है, लेकिन इसके फ्रंट साइड में कहीं पर भी वो पोर्ट नज़र नहीं आया। लेकिन जब मैंने इसको इस तरह से पलट कर देखा तो यहाँ पर एक और पैनल था, ठीक है, जिसे ओपन किया जा सकता है। तो मैंने इसे ओपन करके देखा इस तरह से, तो यहाँ पर nvme का पोर्ट मुझे मिल गया, तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। अब पंद्रह हज़ार रुपये में दोस्तों क्या चाहिए आपको? हालांकि nvme पंद्रह हज़ार रुपये में इंक्लूड नहीं है, वन टी बी की हार्ड ड्राइव इंक्लूड है और चार चार जी बी की दो रैम यानी कि टोटल आठ जी बी की रैम ही इसके अंदर इंक्लूड है। तो मैंने यहाँ पर इसको बजट फ्रेंडली बनाने के लिए एक सस्ती सी एक nvme SSD ले ली है दो सौ छप्पन जी बी की, और वही मैं इसके अंदर लगा देता हूँ। ओके, और चार चार जी बी की दो रैम है, लेकिन मेरा काम इनसे चलने वाला नहीं है, तो मैं इसे रैम को निकाल देता हूँ, चार चार जी बी की रैम को, और यहाँ पर मैं एक सोलह जी बी की सिंगल स्लॉट की रैम लगा देता हूँ। डी डी आर फोर रैम है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़, सोलह जी बी सिंगल चिपसेट। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर windows 10 का प्रोफेशनल एडिशन लाइसेंस साथ में आया है, और आपको पता ही है windows 11 के लिए मिनिमम एट्थ जनरेशन का प्रोसेसर होना जरूरी है। इसका मतलब इसकी जो windows 10 है लाइसेंस, उसको हम windows 11 प्रोफेशनल के अंदर फ्री में अपग्रेड कर सकते हैं। वैसे अगर सच बताऊं तो ये जो Tiny Desktop है दोस्तों, ये मैंने विंडोज रन करने के लिए बाय नहीं किया है। विंडोज के लिए तो मेरे पास ऑलरेडी ये पीसी रखा हुआ ही है। इसके अंदर मुझे मैक इंस्टॉल करना है, यानी कि मैं इसे एक हैकिंटॉश मशीन बनाना चाहता हूँ।
क्या करें, ओरिजिनल मैक प्रो खरीदने के पैसे नहीं है मेरे पास। और इससे हैकिंटॉश बनाने के लिए ज़रूरी है कि इसके अंदर विंडोज़ इंस्टॉल कर ली जाए, ताकि मुझे पता चल जाए कि इसके अंदर हार्डवेयर कौन कौन से हैं, लाइक वाईफाई कार्ड कौन सी कंपनी का है, लैन कार्ड कौन सा है, ब्रॉडकॉम है, इंटेल है, रियल टेक है। तो ये सारी चीज़ें पता करने के लिए सबसे पहले इसके अंदर विंडोज़ इंस्टॉल करना काफ़ी ज़रूरी है। तो फाइनली इस टाइनी मशीन के अंदर हैकिंटॉश सिस्टम पूरी तरह से रेडी हो चुका है और यहाँ पर हमारा वाईफाई भी वर्क कर रहा है एब्सोल्युटली। और यहाँ पर साउंड कम देखते हैं तो साउंड भी पूरी वॉल्यूम यहाँ पर कम ज़्यादा हो रही है, साउंड भी आउटपुट आ रहा है। तो एक बार हम अबाउट दिस मैक में जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसर हमारा है 1.7 गीगाहर्ट्ज़ का 6 कोर आई फाइव प्रोसेसर है, जिसके अंदर सोलह जीबी की रैम लगी हुई है और यहाँ पर इंटेल H D U S D graphic 630 जो हमारा 8 जनरेशन के अंदर होता है वो लगा हुआ है। फाइनली हैकिंटॉश सिस्टम हमारा रेडी हो गया है। तो दोस्तों जिस मकसद के लिए मैंने ये Tiny Desktop बाय किया है वो मकसद मेरा पूरा हो चुका है और सक्सेसफुली मैं मैकिंटॉश चला पा रहा हूँ अपनी इंटेल मशीन के ऊपर, यानी कि हैकिंटॉश सक्सेसफुली कंप्लीटेड। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि इसके ऊपर मैं एक पूरा ट्यूटोरियल लेकर आऊं, अपने चैनल के ऊपर अपलोड करूं, तो फटाफट मुझे आप हैकिंटॉश येस लिख के कमेंट कीजिए। अगर 100 से ज्यादा कमेंट मुझे ऐसे मिलते हैं जिसके अंदर हैकिंटॉश येस लिखा हुआ है तो इसके ऊपर मैं पूरी एक सीरीज लेकर आऊंगा। दोस्तों इसी तरह के इंटरेस्टिंग और टेक्निकल वीडियोस देखते रहने के लिए don't forget to subscribe TechnoBaazi. फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।